नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे YouTube channel पर। मेरा नाम है रश्मि और मेरे वीडियोज़ अगर आपको पसंद आया करें, सरल लगा करें, इजी लगा करें, आपके काम के हों तो उन्हें लाइक कर दिया करें और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताया करें कि वो आपको कैसे लगते हैं।
आज हम सोयाबीन की sookhi sabji बनाएंगे जिसे कि हम टिफ़िन वगैरह में भी दे सकते हैं। सबसे पहले तो एक बड़े बर्तन में हम एक कटोरी सोयाबीन लेते हैं और कुछ मटर लेते हैं। फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं, हरा मटर भी ले सकते हैं आप। और इसमें डालेंगे हम गर्म पानी और इसे ढककर रख देंगे। लगभग 10-15 मिनट में हमारे जो सोयाबीन है वो अच्छे से फूल जाएंगे। तब तक इधर हम एक पैन लेते हैं और पैन में हम 2 चम्मच तेल डालते हैं, सरसों का तेल। ये देख रहे हैं आप, गर्म पानी में डालने से ये 5 मिनट 10 मिनट के अंदर ही फूल जाएंगी, इससे टाइम ज़्यादा नहीं लगता है। अब इसमें हम डाल देंगे तेल। जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो 1/4 चम्मच जीरा डाल देंगे और कटा हुआ प्याज डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का। अगर ज़्यादा बनाने वाले हैं तो तेल और प्याज और जीरा की मात्रा को बढ़ा दीजिए। इसमें आप 2 लोगों के लिए बना रही हूँ मैं। और प्याज को फ्राई करना है। प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे हम मीडियम फ्लेम पे। इसके बाद इसमें 1 चम्मच डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। जो भी इस तरह की सब्जियां बनाएं अदरक लहसुन का पेस्ट आप ज़रूर डालें, इससे सब्जियों का स्वाद एकदम उभर के आता है और स्वाद बहुत बढ़ जाता है। तो कुछ इस तरह का हो जाएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा नीचे चिपकता है तो उसके लिए आप वरीड ना हों। और इसके बाद अब हम इसमें सिंपल सा प्रोसेस सूखे मसाले वगैरह ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें 1/4 चम्मच और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। धनिया पाउडर आधा छोटी चम्मच डाल लेते हैं क्योंकि हम ज़्यादा नहीं बना रहे हैं। धनिया पाउडर आप यहाँ ज़्यादा भी डाल सकते हैं, 2 चम्मच भी डाल सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। यहाँ पर गैस को धीमा रखा हुआ है। और गरम मसाला डालेंगे आधा छोटी चम्मच। बेसिक है सब कुछ, लेकिन आप इसको इस तरह से एक बार ट्राई करें। और मैंने डाला हुआ है यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। अब इस सबको मिक्स कर देंगे। फ्लेम को बिल्कुल धीमा ही रखा है क्योंकि मसाले सूखे हमने डाले हैं, ये जल सकते हैं, इसलिए तुरंत डाल देंगे टमाटर और हरी मिर्च। मैं थोड़ा सा फ्रेशनेस के लिए डाल रही हूँ, इसलिए मिर्च का आप ख़ास ख्याल रखें। आप चाहें तो हल्का सा पानी भी डाल सकते हैं। तो ये एक बेसिक सब्जी है, बहुत इजी प्रोसेस है इसका, आप इसको फटाफट बना सकते हैं। हल्का पानी डाल रही हूँ 2-3 चम्मच इसमें बाद में, जिससे कि टमाटर तो सॉफ्ट होने में मदद मिलेगी ही, साथ ही साथ हमारे जो मसाले हैं वो नीचे लगेंगे नहीं और बर्न नहीं होंगे और हमें एक अच्छा मसाला मिल जाएगा। तो इसको धीरे धीरे आंच में और थोड़ा थोड़ा प्रेस करते हुए हम टमाटर को इस तरह से थोड़ा आप कलछी से दबाएं तो अच्छा सा जल्दी ये मैश भी हो जाते हैं और हमें एक अच्छा मसाला मिलता है बहुत ही कम प्याज और टमाटर में।
तो जैसे ही ये थोड़ा सा मसी मसी हो जाएगा और सब कुछ पक जाएगा, हम इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और ये साइड से थोड़ा थोड़ा तेल रिलीज़ करने लगेगा। तो जो हमारे सोया चंक्स है 5 मिनट में वो भी फूल गए हैं। तो इन्हें हाथ से निचोड़ कर डालना है। हाथ से निचोड़ कर इसलिए डालना है क्योंकि इसमें पानी रहेगा तो ये अच्छी नहीं बनेगी। साथ ही साथ हमने मटर भी इसमें डाल दिया है। सोया चंक्स आप सभी जानते हैं बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन होता है इसमें और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी इनकी बनकर तैयार होती है। लेकिन मोस्टली क्या होता है कि ग्रेवी वाली सब्ज़ी हम बनाते हैं, तो आज मैं sookhi sabji ट्राई करने वाली हूँ। और इसे इस तरह से हम 1 मिनट के लिए लगभग फ्राई कर लेंगे, जिससे कि सभी मसाले और सोया चंक्स अच्छे से ऑब्जॉर्व हो जाएं। फिर हम इसमें डाल देंगे पानी, आधा कप के लगभग। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि हमारे पास सोया चंक्स है और मटर है, तो हम चाहते हैं कि इसे अच्छे से पक जाए और सोया चंक्स हमारे मुलायम भी हो जाएँ। इसको कर देंगे कवर 5 से 7 मिनट के लिए, या जब तक कि ये अच्छे से सब कुछ सॉफ्ट ना हो जाए। बाद में आप इसमें कसूरी मेथी वगैरह भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और लास्ट में मैं इसको 1 मिनट धीमी धीमी आंच में खुले में ही पकाऊंगी, कवर नहीं करूंगी, जिससे कि जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सारा सूख जाए। आप इसमें टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो तो। अगर जल्दीबाजी में बना रहे हैं तो इस तरह से बना सकते हैं। टमाटर की प्यूरी से और भी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। हरा धनिया मैंने डाल दिया है इसमें बारीक चॉप करके लास्ट में। और आप देखिए बिल्कुल ईजी, जिसको खाना बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम है या न्यू कमर्स हैं किचन में, तो उनके लिए ये बेसिक सब्ज़ी तो आप इस तरह से बना सकते हैं। और इसे पराठे वगैरह के साथ में सर्व करें गर्मा गर्म। और ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में।